हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर आपको आने वाले दिनों में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। तो इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि ऐसे स्टॉक को किस प्रकार से ट्रेड करते हैं। स्टॉक का नाम है चंबल फर्टिलाइजर और ये रहा इसका चार्ट। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो सबसे पहले देख लेते हैं प्राइस के साथ बेसिकली हो क्या रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस स्टॉक ने हाई लगाया था अराउंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के प्लस और अभी जो ट्रेड कर रहा है अराउंड टू फिफ्टी रुपीज़ के आसपास। तो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट का हमें फॉल देखने को मिल रहा है इसके हाई से। तो जिन लोगों के पोर्टफोलियो में स्टॉक होगा डेफिनेटली उनको काफ़ी ज़्यादा पेन दे रहा होगा उनके पोर्टफोलियो में। बट कोई बात नहीं, आगे आने वाले वीडियोज़ में हम लोग ये सीखेंगे कि इस स्टॉक में किस प्रकार से निकलते हैं। मतलब अगर आपने किसी भी स्टॉक में अगर इन्वेस्ट किया तो उसमें किस प्रकार से एक लॉजिकल वे में उससे एग्जिट लेते हैं। बट यहाँ पर हम लोग as a trader point of view से देखेंगे तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक सिंपल एक हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अराउंड टू सिक्सटी फाइव रुपीज़ के आसपास इसका एक support था जिसका हमें एक ब्रेकडाउन देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मल्टीपल टाइम्स हमें सेम लेवल से एक रिवर्सल देखने को मिला है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जब प्राइसेस के नीचे रहती थी तो सेम लेवल एक Resistance की तरह एक्ट करता था और जब प्राइसेस के ऊपर रहती थी तो सेम लेवल एक Support की तरह एक्ट करता था। जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया आपको कि अगर करेंट मार्केट प्राइस किसी भी लेवल के अगर ऊपर रहता है तो वो लेवल एक Support की तरह एक्ट करता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये लेवल है, प्राइस इसके ऊपर है तो सेम लेवल एक Support की तरह एक्ट करता है और करेंट मार्केट प्राइस किसी भी लेवल के अगर नीचे रहता है तो वो लेवल एक Resistance की तरह एक्ट करता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जब प्राइस इसके नीचे था तो सेम लेवल एक Resistance की तरह एक्ट कर रहा था। तो इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का जो रीजन है वो है Support का ब्रेकडाउन। अब एक चीज़ यहाँ पर हम लोग और ऐड कर लेते हैं और वो है वॉल्यूम। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस थ्री डेज से ज़्यादा है, तो ये भी एक पॉजिटिव साइन है, मतलब वॉल्यूम बढ़ रहा है और प्राइस गिर रहा है। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया कि अगर प्राइस गिर रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बेरिशनेस का। याद रखिएगा कि ऐसे केसेस में प्राइस के नीचे जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि बेसिक कंसेप्ट पर ध्यान दें, क्योंकि जिसका बेस स्ट्रॉन्ग है वो मार्केट में काफ़ी लंबे समय तक सर्वाइव कर पाएगा। अब बात करते हैं कि इसमें सर ट्रेड कैसे करना है। तो यहाँ पर काफ़ी सिंपल है, देखो इसमें दो तरीके से आप ट्रेड कर सकते हो। पहला, आप इसके लो के नीचे सेल कर सकते हो। दूसरा, आप इसका वेट करो रिट्रेसमेंट का एंड then sell करो, क्योंकि जब आप रिट्रेसमेंट का वेट करते हो तो यहाँ पर जो रिस्क होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। तो ये आपके ट्रेडिंग स्टाइल पर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार से ट्रेड करते हैं। अगर आप एक एग्रेसिव ट्रेडर हैं तो आप इसके नीचे सेल कर सकते हैं, अगर आप एक कंजर्वेटिव ट्रेडर हैं तो वेट करें यहाँ पर इसके रिट्रेस करने का एंड then sell करें।
बट आपको एक बात और पता होना चाहिए कि अगर किसी स्टॉक ने ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दिया है तो इसकी कोई गारंटी नहीं है कि प्राइस जो है वो रिट्रेस करे। तो मैं हमेशा इसके जो लो है उसके नीचे सेल करता हूँ। तो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन से लेवल के नीचे आपको एक अच्छी सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो अगर ये स्टॉक 250 के अगर नीचे निकलता है तो आपको एक अच्छी सेलिंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस हमारा होगा ये support. अगर कोई भी कैंडल अगर इसके ऊपर अगर क्लोज कर देगी तो हम लोग अपने पोजीशन को एग्जिट कर देंगे। अब बात करते हैं टारगेट की। तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा टू फोर्टी रुपीज़ का, सेकेंड टारगेट है टू ट्वेंटी का, एंड थर्ड टारगेट है वन नाइन्टी फाइव का। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.